बारतिय सेना हर चुनोती का सामना करने के लिए एक युवा अधुनिक तक्नीकी रूप से सक्षम शक्ति-शाली और ततपर सेना के रूप में परिवर्थित हो रही है इस लक्ष को स्वरूप दे रहे है भारतिय सेना के परिवर्थन के 5 स्तम्भ नवीनी करण, आधोनी की करण और मेकिन इंडिया से टेक्नोलोजीकली सक्षम होती सेनब आज बन रही है आत्म निर्भर भारत की पहचान भारतिय सेना ने आटोमेशन और डेजिटाइजेशन को तेजी से अपनाया है आटिफिशल इंटेलिजेंस, ब्लोकचेन, कॉन्टम कम्प्यूटिंग, 3D प्रिंटिंग और आटोमेटेड अगनीवीर मैनेजमेंट सॉप्टवेर जैसे कदमों दवारा सेना के सिस्टम्स और प्रोसेसेज में आ रहा है बदला बदलते समिकरणों को ध्यान में रखते हुए सेना में हो रहे हैं उप्योगी पुनरगठन जो भारत ये सेना को एक एजाइल, मॉडिलर और अनुकूल संगठन में परिवर्तित कर रहे हैं बदलते समय और युद्धे के तरीकों में बदलाओ के साथ सेना ने भी बदली है अपनी रणमीतियां और प्रशीक्छन के तरीके साइबर इंफरमेशन और ग्रेजोन वार्फेर इत्यादी के साथ-साथ सेना मल्टी डोमेन अपरेशन्स के लिए तयार हो रही है दुमिया के हर कौने से मित्र देशों के साथ बढ़ती जॉइंट मिलिटर एक्सिसाइज़ और यूएन पीस कीपिंग में भागिदारी हमारी सेना के विश्विशान्ती में बढ़ते योगदान को दर्शाती है भारतिये वायू सेना और नौसेना के साथ संयुक्त अभ्यास और संचालन भारतिये सशुस्त्र सेनाओं को प्रबलता दे रहे है समन्मे से हो रहा है सशक्तिकरण भारतिये सेना देश की विभिन सुरक्षाइवं अनुसंदान संस्थाओं के साथ मिलकर किसी भी संकट का सामना करने के लिए सक्षम और प्रभावी है Infrastructure Development न केवल सुदूर क्षित्रों में सेना की मौजूदगी को सशक्त बना रहा है बलके इन क्षित्रों को मुख्य भूमी से भी जोड़ रहा है प्रधानमंत्री गती शक्ती योजना और डुवल यूज इंफ्रास्ट्रक्चर से इस प्रगती को मिल रही है अतिरिक्त गती सेना के अंदुरोंनी निर्मान कारे भी अब और आधोनिक और प्रभावशाली बन रहे है बड़े पैमाने पर वनी करण, सौर उर्जा का इस्तेमाल, चावनियों में एवी चार्जिंग का प्रयोज इंडिया से प्रयासुंदवारा क्लीन इंडिया, ग्रीन इंडिया का सपना पूरा हो रहा है मानो संसाधन के क्षेतर में हुई एक एतिहासिक पहल है, अग्नी पत हर प्रांथ से युवा, उत्साही और योग्य अग्निवीर, देश के विभिन्ने ट्रेनिंग सेंटर्स में प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे है ये युवाद निवीर देश की रक्षा में ही नहीं बलके सही कौशल पाकर राश्टर निर्बान और समाज कल्यान में भी अपना योगदान देंगे उनके सुरक्षित भविश्य के लिए सेना और सरकार द्वारा किये गए हैं बहुत से प्रावधान देश की उन्नती एक पंक से उडान भरने पर नहीं हो सकती है भारतिय सेना नारी सशक्ती करण के लिए कठी बद्ध है सेना में बढ़ती महिला भागिदारी इसका प्रमान है सिर्फ रणक्षितर में ही नहीं स्पोर्ट्स और अडवेंचर में भी भारतिय सेना की अबहुत पूर सभलता देश को एक नए मकाम पर पहुचा रही है ये है भारतिय सेना जो समय और समीकरण के परिवर्तन के साथ देश की सुरक्षा और राष्ट निर्दवान के लिए प्रतिवर्द, प्रबल और परिवर्तन शीन है